Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. So table को लेके आप लोगों ने जो क्वेश्चन बोला था, तो यू गाइस कैन सी कि यहाँ पे ये एक टेबल बनी हुई है, चैप्टर टू में है ये, आपके पेज नंबर थर्टी टू पे है। अब इस टेबल से किस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं, क्वेश्चन बहुत सिंपल आएंगे। वो आपको पूछ सकता है in which year the gap male female literacy gap is high, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। वो आपको कह सकता है 1991 से 1981 तक अगर आपको परसेंटेज चेंज निकालना है गैप में, ठीक है, अगर आपको मेल फीमेल का जो गैप रहा है उसमें परसेंटेज चेंज निकालना है, तो what you guys will do, 91 और 90 81 लेना है, इसको माइनस इसको ऊपर रखो, 24.8 माइनस 26.6 डिवाइडेड बाय बेस ईयर आपको लेके चलना है, ठीक है, 26.6 इज द बेस ईयर, तो ये चीज़ आपको लेके चलनी है। बाकी क्वेश्चन पूछेगा तो ये पूछ सकता है कि लिटरेसी जो है वो कौन सी एज ग्रुप से अबव कलेक्ट कैलकुलेट की जाती है, seven year and above calculate की जाती है, ठीक है। तो बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछेगा इस तरीके की टेबल में से जो आ सकते हैं। एक क्वेश्चन डायरेक्ट डिफरेंस का, गैप का, किसमें मैक्सिमम है या मिनिमम है, या फिर वो परसेंटेज चेंज निकालने के लिए दे सकता है। टेबल में इसी तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, इसके अलावा क्वेश्चन नहीं बनेगा। या जिस तरीके की वो जिस टॉपिक की वो टेबल है, लाइक लिटरेसी रेट की टेबल है, तो वो लिटरेसी को लेके कुछ आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके की टेबल में यही क्वेश्चन बनेगा। बाकी और टेबल देखते हैं जिसमें से कुछ क्वेश्चन वो बना सकता है, फ्रेम कर सकता है, और फिर पिरामिड के भी कुछ क्वेश्चन देख लेंगे हम लोग। So that's all for this video.